हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल टेक्निकल समय। दोस्तों, आज हम बात करेंगे washing machine के अंदर जो spin ki motor होती है उसकी winding Kaise Hoti Hai, कौन सा वायर लगता है, कितने टन आते हैं और कैसे कैसे इसकी winding होती है, कंप्लीट इसके बारे में बात करेंगे। आपको ये video पूरा देखना है और ध्यान से देखना है। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं video.
दोस्तों सबसे पहले स्टेटर में आपको पेपर लगाने हैं। पेपर अच्छे तरीके से लगाएं। अगर आप पेपर सही तरीके से नहीं लगाते हैं तो winding टाइट हो सकती है। तो यहाँ पर मैंने चारों कॉयल एक साथ बना ली हैं और चारों कॉयल इसकी मैंने जो इसमें गेज लिया है वो एल्यूमिनियम का वायर है और इसका गेज है तीस नंबर और इसमें टर्न लिए हैं मैंने 140। दोस्तों इसमें ऊपर नीचे सेम टर्न है और सेम नंबर है। बाकी आप इसके स्टार्टिंग के वायर मतलब डाउन कर सकते हैं, लेकिन ये एल्यूमिनियम की थी इसलिए मैंने इसमें इसका मतलब डेटा बराबर रखा है, ऊपर नीचे मतलब बराबर टन है और बराबर ही इसका वायर है। पहली कॉइल आपको इस तरह की डालनी है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आपको समझ में नहीं आता है तो आप रोक रोक कर video को देखें ताकि आसानी से समझ में आए। थोड़ा मैंने फॉरवर्ड किया है video क्योंकि अगर मैं इसको बनाता तो ये बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता। तो यहाँ पर पहली कॉइल आपकी इस तरह डल जाएगी। और दोस्तों जब भी आप इसमें पेपर लगाते हैं तो यहाँ पर ध्यान रखें कोई वायर सलाड के बीच में ना फंसे, और उससे होता क्या है कि वायर कट जाता है और फिर बाद में आपको उससे परेशानी आ सकती है। तो यहाँ पे सारे तार अच्छे से सलाट में फंसा लें, उसके बाद पेपर लगाएं। यहाँ पर एक कॉइल अपनी डल गई है और दूसरी कॉइल आप किस तरह डालेंगे आप यहाँ पर देखें। और आपको सिरे का ध्यान रखना है। अगर आप एक साथ कॉइल बनाते हैं तो इसके सिरे का आपको ध्यान रखना है। दोस्तों मेरा, मैं जो winding करता हूँ उसकी मतलब आपको मतलब मैं इस तरह की करता हूँ। और अगर आपको मतलब चारों कॉइल एक साथ बनाकर डालनी नहीं आती है, कनेक्शन का चक्कर पड़ता है, तो आप सिंगल सिंगल भी कॉइल डाल सकते हैं। लेकिन एल्यूमिनियम में क्या है कि आपको एक साथ ही डालनी चाहिए। इससे क्या है कि जॉइंट कम लगते हैं और जॉइंट कम लगेंगे तो आपके ये ख़राब कम होंगे। तो यहाँ पर आपको उसको इस सिरे का ध्यान रखना है। एक से तीन में इसका कनेक्शन होता है तो इसके सिरा का ध्यान रखना है। ये सिरा है, ये वाला मैंने यहाँ पर पकड़ रखा है और इसको आपको इस तरीके से डालना है। दोस्तों एक सिरा ऐसे आएगा, फिर अगली कॉइल का उस तरफ मतलब इस तरफ आएगा, अगली तरफ आएगा, मतलब ऐसे एक से तीन में इसके कनेक्शन होते जाएंगे। आप यहाँ देख सकते हैं। और इसमें यहाँ पर पेपर लगा देंगे। पेपर लगाने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं, फिर यहाँ पर जब ये पेपर लग जाए तो कॉइल को आप बराबर कर लें, आगे पीछे ना रहे और तार भी बहुत ज़्यादा आगे पीछे ना रहे। इनको सेट करके फिर आप डालें। ये एक सिरा आ गया और इसमें आप दूसरे, दूसरी जब हम कॉइल डालेंगे मतलब दूसरी स्लॉट में, पहले हमने चार में डाली थी, अभी छः में डालेंगे तो इसमें दो राउंड डालेंगे कॉइल के। और दोस्तों कॉइल का जो साइज़ है यहाँ पर मैंने बाईस इंच लिया है। अगर आपका स्टेटर कम ज़्यादा है तो आप स्टेटर के हिसाब से ले सकते हैं, लेकिन जो नॉर्मल स्टेटर है इसका, इसके हिसाब से आप बाईस इंची इसमें कॉइल बना सकते हैं, बिल्कुल फिक्स आएगी। और अगर आपका हैवी स्टेटर होता है तो थोड़ी बढ़ानी पड़ती है और थोड़ा पतला होता है तो आप इसमें थोड़ी बहुत घटा सकते हैं। और जो इसके ऊपर जब हम कॉयल लेंगे वो कॉयल आपकी आधा इंची साइज़ कम होना चाहिए। जैसे मैं बाईस था तो साढ़े इक्कीस आप लें और इस तरह इसमें पेपर लगा दें। इसी तरह फिर हम अगली दो कॉयल और हैं जो उनको डाल देंगे और एक से तीन के इसके कनेक्शन हो जाएंगे। अगर आपको प्रॉब्लम आती है, मतलब एक साथ कॉयल डालने में सिरे समझ में नहीं आते हैं, तो आप सिंगल सिंगल करके डाल सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं एक दो तीन और फिर ये अगला आपका ये सिरा है और इसको आपको कॉयल के साथ इस तरीके से घुमाना है, आप देख सकते हैं। और इस तरह ये चारों कॉयल आपकी डल जाएंगी और एक से तीन कनेक्शन इनके हो जाएंगे। और इसके बाद होता इसके बाद आपको इसमें सेपरेटर लगाना है, जो टेप आती है चिपकाने वाली, मतलब ये मेडिकल पे आपको मिल जाती है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर इसके कनेक्शन आप देख सकते हैं, एक से तीन में इसके कनेक्शन हुए हैं। और इनके कॉयलों का सेफ अच्छे से बना लें। और उसके बाद इसमें जो वाइट टेप आती है ये आसानी से मेडिकल की शॉप पे मिल जाती है। अभी आप देखें, मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर ये वाइट टेप है, इसको आप लगा सकते हैं। इसके अलावा पीवीसी की भी आप लगा सकते हैं, वो बाद में लगेगी पीवीसी। उस अगर आप पहले लगाना चाहते हैं तो पहले इस तरह ही आप इसको लगा सकते हैं। और पीवीसी अगर आप लगाते हैं तो ज़्यादा सही रहता है टेप से, क्योंकि पीवीसी क्या है कि हल्का फुल्का मॉइस्चराइजिंग होता है तो उससे ये क्रॉस होने के चांस नहीं होते हैं, इससे क्रॉस हो सकती है। जस्ट मैं आपको इसको winding करके दिखा रहा हूँ, इसलिए मैंने ये लगाया है। और आप यहाँ देख सकते हैं इस तरीके से पेपरों को हल्के हल्के दबा दें टेस्टर से, और फिर जैसे हमने पहली कॉइल डाली थी उसी तरह कॉइल डालेगी। और जो इसका सिरा है या फर्स्ट इसमें आएगा, ये जो पहले इधर आ रहा है तो यहाँ पर आएगा, यहाँ पे ये फर्स्ट सिरा आएगा जहाँ से मैं एक कॉइल डाल रहा हूँ और कॉइल का कनेक्शन जो आएगा ऊपर वाली का। और यहाँ पर हम पेपर लगा देंगे और पेपर लगाने के बाद दूसरी सलाद डालेंगे, दूसरी में पेपर लगा देंगे। इसी तरह मतलब जैसे हमने पहले वाली कॉइल डाली थी इसी तरह हम सारी कॉइल डाल लेंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं, मैं फिर भी आपको पूरी समझाने की कोशिश करता हूँ। आप देखें सिरे का सिस्टम, अगर आपके नीचे समझ में नहीं आया तो आप ऊपर वाली में देखें सेम डलती है। आप इसको आगे की तरफ भी राउंड कर सकते हैं और पीछे की तरफ भी कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे पेपर आप लगा देंगे तो इसका फर्स्ट सिरा है जो अगली तरफ आ रहा है, यानी कि सीधा हाथ की तरफ आ रहा है। आप यहाँ देख सकते हैं ये सिरा है। और इसके बाद इसको हम दो राउंड घुमाकर डाल देंगे एक से छः में और इसमें पेपर लगा देंगे। यहाँ पर आप देखें बड़ी आसानी से कॉयल डल जाती है, कोई परेशानी आपको इसमें नहीं आने वाली है। बहुत इजीली ये winding हो जाती है। ज़्यादा से ज़्यादा आधा या आधा या पौने घंटे में आप अच्छे तरीके से इसको winding करके फ़िट कर सकते हैं। तो इसमें कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, सिर्फ आपको कॉयल बना लेनी है और इसके साइज़ से छोटी बड़ी ना हो रहे हैं, बिल्कुल फिक्स कॉयल रहे तो winding अच्छी होगी और सफाई भी अच्छी आएगी। तो यहाँ पर हम इस तरीके से इसमें पेपर लगा लेंगे और पेपर लगाने के बाद दूसरे सिरे साइड के भी हम इसमें डाल देंगे इस तरीके से। दोस्तों वायर का आप विशेष ध्यान रखें, कोई तार कटे नहीं, कोई छिले नहीं। और इसमें इसके जो पेपर आप लगाते हैं वो बराबर एक जैसे नाप के काट कर रख लें पहले ही, क्योंकि बार बार आपको दिक्कत नहीं होगी। तो यहाँ पर इस तरीके से आप इसमें पेपर लगा दीजिए, यह पेपर आपका लग जाएगा। इसके बाद आप, आप अगली कॉइल की तैयारी करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर एक ध्यान, एक बात और मैं बता दूँ, आप चाहे तो इसको पीछे की तरफ से भी डाल सकते हैं और आगे की तरफ से भी इसको डाल सकते हैं। इस तरीके से, मतलब यहाँ से चलना चाहें तो यहाँ से भी चल सकते हैं और इस तरीके से। और अगर आप आगे से डालना चाहते हैं, जैसे पहले हमने डाली थी, उस तरीके से डाल सकते हैं, लेकिन हम आगे की तरफ ही चलेंगे इस तरीके से। और इसके पेपर पहले आपको टेस्टर से दबा लेना है और इसका सिरा आपको ध्यान रखना है। इसका सिरा यहाँ से आ रहा है, बीच में एक तार छूटा हुआ है, तो यह फर्स्ट में ही ये कॉयल का सिरा आएगा, ये वाला आप देखें फर्स्ट में ही आ गया। एक से तीन का इसका कनेक्शन है, मतलब एक और एक तार बीच में रहेगा और तीसरा तार ये होगा, मतलब एक से तीन का कनेक्शन इसमें होगा। सिंपल सा कनेक्शन है, जैसे किट में होते हैं और भी कई सारी चीज़ों में ये कनेक्शन होते हैं, आप यहाँ देख सकते हैं। और यहाँ पर इस तरीके से कॉयल डल जाएगी और आपको इसमें ये ऊपर से पेपर लगा लेना है और फिर हमको वापस जैसे हमने ये दो एक से छः में है, इसमें दो राउंड इसके दे देंगे और इसके सिरा सिरे को साइड में कर देंगे, मतलब सेकंड वाला सिरा है जो उसको साइड में कर देंगे। और साइड में करने के बाद दोस्तों इसमें दो राउंड हम डालकर और इसमें पेपर लगा देंगे। ये दूसरी कॉइल भी आपकी डल गई है। अब हम तैयारी करते हैं तीसरी कॉइल की। और तीसरी कॉइल आप कैसे डालेंगे, सेम उसी तरीके से, सिर्फ आपको सिरे का ध्यान रखना है, ज़्यादा कुछ टाइम नहीं लगता है। अगर आप एक साथ कॉइल डालते हैं तो आपके कनेक्शन का टाइम बचता है और इससे स्लीव वगैरह की बचत होती है। और, और दूसरी बात दोस्तों ये भी है कि एलुमिनियम के अंदर जब एलुमिनियम से आप winding करते हैं किसी भी चीज़ को, तो इसमें जॉइंट कम से कम लगने चाहिए, क्योंकि एलुमिनियम पर क्या है कि इसमें कार्बन आकर इसका जॉइंट गल जाता है। अगर इस पर पॉलिश रहेगी तो इसका जॉइंट नहीं गलता है। और जब भी आप एलुमिनियम की कोई भी चीज़ winding करते हैं तो जॉइंट कम से कम देने की कोशिश करें। तो यहाँ पर आप देखें सिरे को, ये इधर आ रहा है, तो इसमें अब इसका जो इस कॉइल का सिरा है बीच में रह जाएगा, मतलब ये वाला, और ये एक से तीन में हो गया है, आप यहाँ देख सकते हैं, मतलब ये एक से ये बीच में रह गया तो एक से तीन में इसका कनेक्शन हो गया है।
इस तरीके से फिर ये आपने डाल दी और इसके बाद हम दो राउंड इसके ऊपर से डाल देंगे और ये तार आपका आप इस तरीके से दो राउंड यहाँ पे डाल देंगे और पेपर लगा देंगे और बहुत इजीली इसका पेपर लग जाएगा, ज़्यादा परेशानी आपको नहीं आने वाली है। सिर्फ आपको ध्यान रखना है तो कोई वायर वगैरह ना कटे। तो दोस्तों यहाँ एक से तीन में आप देख सकते हैं और ये सिरा यहाँ पर है और तो इस ये सिरा यहाँ पर है तो एक से तीन में आएगा, तो यानी कि फर्स्ट में ही इसका ये वाला सिरा आएगा जो हिल रहा है, आप देख सकते हैं। और किस तरह ये डलेगा आप यहाँ पे देखें दोस्तों, सेम जैसे नीचे डाला था वैसे ही ऊपर है और जैसे ऊपर डाला था वैसे ही नीचे है। जस्ट आपको समझना है इसका कनेक्शन और बहुत इजीली आप इसकी winding कर सकते हैं। दोस्तों इसमें ज़्यादा सामान नहीं लगता है, बहुत ही कम बजट में आपकी ये मोटर वाइंड हो जाती है। लगभग आपके इसमें डेढ़ दो सौ रुपये का खर्चा आता है मुश्किल से, और बाकी आप कस्टमर से अपने हिसाब से इसका चार्ज ले सकते हैं। जैसे आप घर से खोल के लाते हैं, लगा के आते हैं तो उसमें हम हज़ार या आठ सौ रुपये आप लेते हैं, मतलब winding भी करते हैं उसको, मतलब घर पे भी लगा के आएंगे तो इसका हज़ार आठ सौ रुपये वाजिब है, कोई ज़्यादा नहीं है। और इतनी ही रेट इसकी हमारे यहाँ पर चल रही है। और अगर आप winding नहीं करते हैं, सिर्फ खोल के लाते लगाते हैं, तो उसके हिसाब से आप अपनी लेबर भी ले सकते हैं। और किसी मतलब किसी जो वाइंडर है, winding वाला है, उससे भी winding कराकर अगर आपका आप काम कम जानते हैं, सिर्फ खोलना और कसना जानते हैं, तो आप इस तरह भी काम कर सकते हैं। बहुत लोग हैं जो इस इस तरह काम करते हैं। तो यहाँ पर आप इसके कनेक्शन देख सकते हैं। इस तरीके से ये तार आने चाहिए आगे पीछे, अब बराबर से कोई तार नहीं आना चाहिए। अगर बराबर से तार आता है तो वो सही नहीं है। और इसके बाद हम पीछे की साइड में धागा कर देंगे। धागा आप चाहे अपने तरीके से कर सकते हैं। मैं इस तरह भी धागा मतलब करता हूँ, आप देख सकते हैं, मतलब इस तरह फंसा कर। इस तरह होता क्या है कि इस तरह थोड़ी फिनिशिंग अच्छी आती है और दूसरा क्या है कि टाइट अच्छा हो जाता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं मैंने इसका धागा पीछे की साइड का कंप्लीट कर दिया है। और इसके बाद हम दो वायर आपको एक अंदर का एक बाहर का लेना है। तो ये जो इस तरीके से मैंने वायर लिए हैं, इनको हल्का हल्का सा आपको छीलना है, ज़्यादा टाइट नहीं छीलना है। आप देख सकते हैं जिस तरह मैंने ये वायर लिए हैं, तो इस इस तरीके से अगर आप इसका कनेक्शन करते हैं तो मोटर का जो वायर है वो ऊपर आएगा। अगर आप ऊपर नहीं नीचे रखते हैं तो इसका जो मेन तार है, मतलब अगर आप अलग-अलग winding करते हैं स्टार्टिंग रनिंग की, तो आपको इसका मतलब जो ये मैंने दो वायर लिए हैं ये आपको चेंज करने होंगे। मतलब या तो आप रनिंग का करें या स्टार्टिंग का एक तार चेंज करें, फिर आपकी मोटर सीधी चलेगी। और अगर आपकी वाश की मोटर है तो उसमें आप इस तरीके से कनेक्शन कर सकते हैं, मतलब कोई परेशानी आपको नहीं आएगी। और क्योंकि मैंने इसमें जो वायर का गेज लिया है तीस नंबर है और सेम ऊपर नीचे बराबर टन है 140 140, और इसलिए मैंने इसमें सिर्फ वाइट का, वाइट जो वायर है इसका सफ़ेद वाला जो मेन होता है उसका ध्यान रखा है, बाकी इसमें और कोई ध्यान नहीं रखा है। अगर आप इसमें ऊपर की तरफ स्टार्टिंग का तार बारीक रखते तो यहाँ पर मेन जो आपको चेंज करना होता तार, क्योंकि नीचे की तरफ इसका कनेक्शन आएगा। अगर ऊपर की तरफ कनेक्शन आता है तो ये कनेक्शन सही है, अगर नीचे की तरफ आता है तो ये इस तरह मतलब स्टार्टिंग वाले में जब हम करंट देंगे तो ये उल्टी चलेगी। तो यहाँ पर इस तरीके से आप इसका कनेक्शन कर दीजिए और इसके बीच में एक टेप लगा लीजिए जो वायर क्रॉस नहीं हो इस तरीके से। और फिर इन वायरों को सेट कर कर इसका धागा कर दें। धागा होने के बाद आपकी मोटर कंप्लीट हो जाएगी। आप इसको सीरीज से चेक करें, अर्थिंग वगैरह तो नहीं है। और दो दोस्तों ये ऑटो कट है, इस मतलब ये क्या है कि आप लगाएं तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि ज़्यादा हीट होने पर ये कट ऑफ हो जाती है। और इस तरीके से आप इसको सेट कर सकते हैं। और इसके बाद इसमें हम धागा करेंगे। धागा करने के बाद इसके जो पेपर हैं बीच के वो भी हम दबाएंगे। ये पेपर सारे दबा देने हैं आपको जो निकल रहा है बाहर। और इसके बाद आप चाहे तो इसमें वार्निश डाल सकते हैं, कोई परेशानी आपको नहीं आएगी। और अच्छे से इनके पेपर को दबा लें, कोई पेपर उठा हुआ नहीं होना चाहिए। और इस तरह ये winding हो जाएगा। और अब मैं इसको आपको फिट करके भी दिखाऊंगा आप किस तरह फिट कर सकते हैं। दोस्तों इसके अंदर एक गोली है, ये गोली इसके अंदर होनी चाहिए। अगर ये आप नहीं लगाते हैं तो आपकी मोटर आवाज़ कर सकती है और ये सेटिंग में भी थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आ सकती है। तो यहाँ पे इसका कनेक्शन नीचे था, अगर इसका कनेक्शन ऊपर होता तो आपको कनेक्शन थोड़ा चेंज करना पड़ता। बाकी आप चार तार भी निकाल कर अपने हिसाब से, जैसे नॉर्मल हम और चीज़ों में तार कर निकालते हैं, मतलब चार वायर और दो को एक करके बाहर से इस तरह कनेक्शन कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है तो दो वायर अलग कलर के अंदर के, दो बाहर के, इस तरीके से कर सकते हैं। और इसके बाद हम मोटर को फिट करेंगे। और फिट करने के बाद दोस्तों इस इन पेचों को आप टाइट कस दें, फुल टाइट कस दें, लूज ना छोड़ें। अगर लूज छोड़ते हैं तो भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है, मोटर आवाज़ वगैरह कर सकती है या फिर एक साइड ये जाम भी हो सकती है। तो यहाँ पर अच्छे से टाइट कर लें और नीचे दूसरी चाबी लगा लें या फिर प्लास से पकड़ कर इसको टाइट कर लें। और टाइट करने के बाद आप इसको घुमा कर देखें, अगर आपकी मोटर हल्की सी मतलब टाइट घूमती है तो आप इसमें हल्की हल्की चोट मारेंगे, चोट मारेंगे तो ये बिल्कुल एकदम फ्री हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने टाइट कर दिए हैं बोल्ट लगभग, और बोल्ट जब ये टाइट हो गए हैं तो आप यहाँ देखें, मैं इसको घुमाने की कोशिश करूँगा। पहले मैं इसको टाइट कर लेता हूँ। तो आप देखें टाइट घूम रही है अभी। तो यहाँ पर आपको हल्की हल्की चोट मारनी है, जैसे ही आपने हल्की सी चोट मारी तो ये बिल्कुल फ्री हो गई है। और उसके बाद चोट मारने के बाद भी इसके बोल्ट अच्छे से खींच दें ताकि आपको कोई परेशानी नहीं आए। और इस तरीके से एक मोटर आपकी कंप्लीट हो जाती है। और यहाँ पर आपको मैं एक छोटा कैपेसिटर है, मतलब पंखे वाला कैपेसिटर है, इससे ही मैं इसको चेक करा रहा हूँ। तो और यहाँ पर आप देखें वाइट और इसका ग्रे कलर का मैन है। बाकी आप अपने हिसाब से कनेक्शन कर सकते हैं, कोई परेशानी आपको नहीं आने वाली है।
तो दोस्तों मैंने आपको spin की मोटर की winding करके बताई। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट करें और इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। मिलते हैं फिर किसी नई video में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।